नमस्कार, परक्त की इस विशेश चर्चर में आज हम बात कर रहे हैं प्रुफेसर आजी तेलिगम के साथ और जो मुद्दा है हमाने सामने वो है इनकी हानुविय प्रकाशित उस तक दीकॉलर्लाइजिंग थेयरी थिंकिंग अप्रोस्ट्रडीशन किताब का अलोषनात्व परक्रिशन करने की पूशिश करेंगे और अभी तब की जो हमारी बात्चीत पिछ्टे दों अगलाई की पूशिश करेंगे तो आपकी इस किताब में तो ऐसे अशे अभार्णाय हैं जो की लगाकार हमें जो अगर मैं अपनी के सब्लोग को यूज थ तिन्किंग अबवाउट निए आउट साइटी जो आपने पार्ट रचेजिए प्रिटिकल सोसाइटी के खास संदर निने आपने फ्रेंस लूस कि एक है आउटसाइट जो के बाउट सेंटल कंपोनेंट है और जिसको के हम रोजमर्रा भी जिंदगी की पेचीद हैं वो चीज यह बहुत ही पैसिनेटी है यह बहुत हमें बहुत नहीं करा से सोचने के लिए इसलिए हमें पेचित करता है अगर हम हर एक अध्याय में जो बाहर है इसको हम थोड़ा सा और मारेकी से देखने हैं तो हर एक अध्याय में वो रैसेड्यू की तरह से नहीं है बाहर जो है वो कि यह जो आउटसाइड है जो बाहर है यह दरहसन हमसे गूजरी तरह के सवाल पूछ रहा है और हमारे जो हमारा इस्टाइबिश्ट थे रेटिनल फ्रेम है उसे दिशन का रहा है लिकिन इसमें एक चुनौटी है अगर हम इसको विशेश रूप से जो आधमित्तावाला अध कि आधमित्ताव उसे सात्य आधमित्ता है तो आप भूत भी हज़पून सवार काथा है यह ज़िए है कि जो इंटर्नल लॉजिक है जो जिस चीज और हम जिस आठीकों इस अंटिटी को हम आतमित्ता कहते हैं आपका यह आधरह है उसके इंटर्नल लॉजिक को, जो डिपरे इस जो कि हमारी अपनी भारती आजनित्ता करी जा सकती है उसमें जो अभयम है उन अभयों की जो पार्तमिता है वो एक सी ही नहीं है अलग अलग है यहां तक आप कविराज के साथ हैं, लेकिन जैसी ही आप आगे जाते हैं तो आप उसको एक चुनौटी देते हैं, इसी सवाल हो कि क्या यह जरूरी है कि जो श्रॉध एक अच्छा में भण दिजिसकांशनी कि कि अटर्ट निट्भाट शॉथ जो है जैसे कंविदा किribare यो ब data ने का फृप्पार क है कि इपत पनी है कि ही इस तरीले हैं और से या लोगता अंधर गडार माल किया तो इसके उपर आपका जो आप को समान पेश कर रहे हैं वह यह है कि क्या इस जरूरी है और अधि देश साले में रहे है स्याथा है कि यह जरूरी है कि हम यह जो इस्थापिक्त कर्टेगरीज हैं चाहिए वह आजने पता होगा पॉलिक कर्टेगरी जरूरी है कि हम इनके ही मात्यम से जो बच गया उसको रेसिट्यू समझें भी तो इसी लिए आपका जो बाहर होने वाला सेतान्त है या बाहरी पन अगर हम इसको पलट कर देखें तो यह जो हमारी जोस्मरवर जिन्दगी है इसमें कुछ ऐसा तो जरूर है जो कि कमिराज की अपनी कहानी केवन डिफ्रेंसेशन किसाफ में नहीं है कमिराज के कहानी ने पूरा रोल मैंदी है तो जो आपका सवाल है कमिराज के साथ कि और जो सवाल उस फुटनोट के डिसकुशन के बाद आता है तो सवाल कुछ इस किसम से है कि और फिर आप अपरमास वाली चाचा में चले जाते हैं कि महा भी एक विशिष्ट जो अपोनेंट है उस कंपोनेंट के जरीए अधुनिक्ता की व्याथा की गाता की गाता है कि जो रि लेकिन यह सवाल तो यहां पिर दुबारा से होता है कि जो आप कह रहे हैं तो क्या पहले पहले सवाल को यह उखता है कि क्या वाकरी में आप भी मांगते हैं कि कुछ ऐसा है जिसको कि आदमनिक कहा जा सकता है और अगर यह आउटसाइड है तो यह पूरा जो इसमें कुछ आपका जो सवाल है मैं उसकी पूरी तफसील में नहीं जाओंगा कविराज के तरक के लेकिन वो जो बुनियादी तोर पे बात कह रहे हैं वो यह है कि मुडर्निटी कोई एक परिगटना नहीं है उसके कई अलग-अलग उसके अंदर कई अलग-अलग परिगटनाओं का वो उसकी सिक्वेंसेज अलग हो सकते हैं की अलग सिलसले में सिलसलावा डंग से समने आति हैं और कौन सी पहले आती है उसके बिना पर यह तह होता है कि यह उस पुटिकुलर आदुनिक्ता की शक्ल क्या होगी तो यहां तक तो वो तर्क जो है वो बहुत ही दिल्चस्प भी था और एक तरह से नए आयाम खोलने वाला था और इसलिए मैंने शुरू में तो इसको काफी हद तक इसको इसको इस्तेमाल इस सर्थ में किया कि वो मेरे कुद के सोच का एक हिस्सा बन गया था लेकिन आइस्ता आइस्ता एक चीज और यहां पर वो आउटसाइड का सवाल आता है कि एक चीज जो है एक सवाल लगातार दिमाग में था कि जिसे हम आधनिक तक कह रहे हैं वो है दर असल क्या यह इन सारी चीज़ों को मिला के जो बन रहा है उसको कविराज मॉडर्निटी के रहे हैं और उसमें फिर और अल्टर्निटिव मॉडर्निटीज हैं और उसमें अगर आप देखें और यह बात मैंने साइंस और टेकनोलोजी के डिवेलपमेंट देखें तो आप पाएंगे कि दुनिया की किसी भी समाज में किसी भी मुकाम में यह सारी चीज़ें थीं सिर्फ इन से modernity नहीं बनती है अगर ये modernity है तो modernity किसी भी समाज में कभी ही हो सकते है फिर उसकी specificity खत्म हो जाती है तो सवाल यह था कि फिर क्या है जो आज जिसे हम लोग modernity के नाम से जानते हैं वो उसकी खास खुसुसियत क्या है और वो एक्स्प्लोर करते हुए मुझे लगा कि शायद यहां पर कविराज जिस चीज को unpack करते हैं लेकिन अधूरा करते हैं वो यह है कि इसकी जितनी भी components हैं उनके अपने अलग इतिहास हैं तो अब मानली जे ट्रेड है ट्रेड एंड कॉमर्स है जिसका बाद में इंडस्ट्री और इंडस्ट्रिलाइजेशन में उसकी बहुत सारी चीजों का finance का check transactions का बहुत सारे ऐसे instruments develop होते हैं even markets का developed markets का accounting का तो यह सारी चीज़े हैं के अलग history है जो आप Mediterranean में 9th century से पूरे इस्लाम के साथ बढ़ता देख सकते हैं वो यूरप के internal नहीं है चाइना का industrialization बहुत पुराना है और उसकी बहुत लंबी history है सत्रा सो तक चीन अकेले सारे यूरप से ज़्यादा स्टील प्रोड्यूस करता था तो बहुत सारी चीज़े ऐसी हैं जो दुनिया भर में और और जगह पर हो रही थी इंडियन mathematics है उस mathematics के बिना आप कोई colonial rule के calculations का अप अंदाज आईने हो को हिसाब सेकुलर स्टेट क्राफ्ट की हिस्ट्री जो है वो सिर्फ यूरप की नहीं यूरप में तो वो modernity के साथ आती है लेकिन ये दुनिया भर में है क्या हमारे यहां पर मुगल कोई चरिया करूल चल रहा थे हैं दुनिया के किसी भी हिस्से में देख लीजे चाइना में देख लीजे जपान में देख लीजे ये कोई थियोक्राटिक किसम का जिस तरह का यूरप में है वैसा नहीं है तो इसलिए जो configuration बनता है जिसे हम modernity के नाम से जान रहे हैं उसमें ये सारी चीज़ें असेंबल तो हो रही है दुनिया भर से लेके उसमें यूरप की जो specific contribution है वो क्या है वो है discourse of rights और individual autonomy जिसके केंदर में property right है और वहां से निकलता है फुर पूरा पुंजिवाद का industrialization का और वो सारी चीज़ों का हिसाब तो दुनिया के जादा तर हिस्सों को आप modernity, non-modernity वाले या modernity उसके tradition के खांचे में नहीं डाल सकते हैं लेकिन फिर भी जो बन के आता है मेरे सामने, final form में वो बिलकुल नया है और उसमें एक तरह से epistemically एक rupture है तो उसे हिंदुस्तान के संदर्ब में या बहुत सारे non-west के संदर्ब में मैं paramodern कर रहा हूँ जो outside है वो paramodern है जहां पर दरसल modernity कहीं भी किसी भी सुरत में hegemonic नहीं हो पाती है उसका hegemoni के दाहरा हमेशा सीमिती रहता है तो वो है और outside मैं ये भी कह दूँ कि outside को मैं हमेशा within quotation mark हाँ within quotation mark रखता हूँ क्योंकि outside का माने तभी है जब तक आप उसको एक structure के context में देख रहे हैं अगर structure ही नहीं है तो फिर वो outside क्या है तो इसलिए वो है जो कभी भी पूरी तरह से colonize नहीं होता है और वो residue नहीं है वो बहुत बड़ा हिस्सा है आज भी दुनिया का बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो Asia में, Africa में, Latin America में वो नाबादियों का है जो दायरे में नहीं जीते है तो अब outside कहने के लिए पहले आपको structure define करना पड़ेगा तो इसलिए उसको quotation mark में रखके कहना मेरा कोशिश है कि इसको आप एक open field की तरह देख सकते हैं जहां पे वो कोशिश रहती है लगातार और ये भी है कि जब आप आमने सामने होते हैं तो एक दूसरे पे असर डालते हैं उससे वो structure नहीं मन जाता है निसेसरली तो ये है उसका अगर मुक्तसर में कहूं तो इसी से जो निकलता हूँ सवाल है वो ये है कि लिकन ये जो आपने कहा पैरा मॉर्डन ये पैरा मॉर्डन जो discussion में आ रहा है पैरा मॉर्डन जो है जो सवाल मेरा था क्या जिसको हम जो आपका सवाल कवियाद से है क्या उसमें हम जो ये पूरा का इंटेशन इसको हम क्या देंगी तो आपने उसका जवाब दिया लेकिन मेरी जो मेरा सवाल था वो चैप्टर के सब्सक्राइब के साथ में नहीं नहीं है बलकि उसमें जो discussion हो colonial के उने के साथ में खत्म होता है लेकिन जो सवाल है और फिर पोलिल्टिकल वाली जो चैप्टर है जो सवाल जनता है वो यह है कि जो कुछ यह एक चीज है और यह सवाल की जो पेशीर भी है यह पार्क चैप्टर भी से भी हो सकती है और आप अलगि आपका टेक बिटकुल उसका अलग होगा मुझे पताई इकनी सवाल आपके लिए में पूछो ना कि जो सियासी आप अकसर यूज करने है और एक है जो कि राही कि पर जो संदचनाओ वाला इसके बीच में आपने पावर स्ट्रक्चर क्रियेट करता है अगर हम हिंदुस्तान के संदर में पुझवला यूजना एक बहुत या उज्वला या इसी तहां का जो अपने अपने आरे से साओना अपने कोई स्ट्रक्चर चीज नहीं है वो जो अपरेट करते हैं वो जिस रियल को हम वो जो यह जो आउटसाइड में आउटसाइडर हमारा ये इन विच्टनाव को कैसे रिकॉंस्तिक्यूट करता है जिसको क्या है तो यह जो चीजो पर मुझे लगता है तो यह दो चीजो पर मुझे लगता है कि कहीं कि आपके आपका डिस्केशन बिल्कुल साही रेजिटेमेट है कि उसका फ्लो है आर्गुमेंट का लेकिन यह सवाल एक पार्टक के नजरीये से मेरे लिए है कि क्योंकि आपके पिछली राइटिंग्स में बहुत बहुत कूशल फर्क है या फॉर्मल कि आप सही कह रहे हैं वो इस वाले इस किताब में मैंने उसको बहुत ज़्यादा दिशा में नहीं गया क्योंकि इरादा सिर्फ यह था कि यह जिसे वेस्टेन थियरी में पॉलिटिक से पॉलिटिकल कहा जाता है उसका उसके बारे में एक मिथिकल हिस्ट्री है वो एमर्ज पाखिरकार स्टेट और स्टेट पाउर के बारे में अलग आप इंडिपेंडेंटली सोच सकते हैं और इसके बरक्स अगर आप दुनिया के और जगों के इतिहास देखना शुरू करें तो आपको कोई और ही कहानी नजर आती है तो इसका उद्देश है सिर्फ इतना था इस उसको चैलेंज किया जाए लेकिन सवाल आपका अपनी जगे पर जायस है कि मतलब वो आगे चलके वो सवाल आने ही है तो मैं जो पिछले सेग्मेंट में बात कर रहा था तो मैंने कहा कि वो आगे जो पॉलिटिक्स को लेके मेरा काम है जो दिमाग में है जो काम मुझे करना एक तो यह है कि जिसे हम लोग फॉर्मली पॉलिटिकल डॉमेन कहते हैं, उसमें जो कुछ होता है वो क्या सियासत है, वो क्या पॉलिटिक्स है, अभी सियासत नहीं है, तो अब उसमें बहुत सारी चीज़े होती हैं, उसमें पॉलिसी फॉर्मिलेशन होती हैं, उसमें ऐग्र लेकिन पॉलिटिक्स भी होती है और उसके साथ बहुत सारी चीजे होती है इलेक्शन होती है पार्टियां है यह वगरा इसका पूरा अपना तामजाम है लेकिन उसके एक दूसरा पहलू है और यह सवाल शायद कम मेतवपूर्ण नहीं है कि जिसे मैंने पहले सियासत कहा है ज यह कहीं पर भी जहां पर भी कलेक्टिव दावेदारियां पेश की जाती है वहीं पर पॉलिटिक्स हो जाती और वो लेकिन वो किस सतत अप्टिविटी है इसा भी जरूरी नहीं है मतलब ऐसा वक्त हो सकता है जब लंबे समय तक मान लीजे हिंदुस्तान में अगर आप दे In fact, 80s के एक पॉइंट से, तो तकरीबन एक किसम की दावेदारियां जहें, खत्म हो गए, वो बैक ग्राउंड में चली गए, और जो सेकंड डेमोक्राटिक अपसर्ज और अगरा वाली बात कही जाती है, लोर कास्ट मंडल कमिशन के बाद उनका अपसर्ज, उस सबसे जो दा और इस तर तक वो दिखाई देती हैं, लेकिन उनका कोई कॉइंट पॉलिटिकल ट्रांसलेशन नहीं है, उस से कोई नई तरह की अलग किसम की सियासत नहीं निकलती है, पॉलिटिक्स नहीं निकलती है, तो यह जो प्रॉब्लम है, यह अल्टिमेटली उस बात से जुड़े की जाके, जहां आपने पहले खत्म किया था और जहां गांधी का भी सवाल था, कि पॉलिटिक्स को और पॉलिटिकल डोमेन को हम कैसे कंसेप्चिलाइज करते हैं, मतलब मुझे लगता है कि वहाँ पे, पेच वहाँ पे है, और नए सिरे से हमें उसको थिराइज करने की भी हैं, तो गांधी उस सेंस में बहुत क्रूशल हैं, क्योंकि गांधी एक्टिव हैं और एक्शन में यकीन ज़रूर करते हैं, लेकिन उनके वो पिरियोडिक विड्रॉल्स भी हैं, तो वो उस फुल फ्लेज़ड एक्शन वाले मोड में नहीं रहते हैं, वहाँ पे एक पैसिवनेस भी है, जो चाइना वाले कॉंटेक्स में मैं कह रहा था कि वहाँ पे जो ये प्रोपेंसिटी ओफ तिंग्स के साथ चलने की जो बात कही जाती है, बनिजबत बाहर से एक्शन के जरेए परिवर्तन करने की, ट्रांस्टरिमिशन क्रने की, यह एक नए लग किसम की थीराइजेशन की दावत देता है, वो इस किताब में तो नहीं है, लेकिन वो मेरे सरोकारों में है और मतलब उसको आगे जरूर मुझे परसू करना है आज के बाई तीस्ता जो जो एहम सवाल है विस्सेक में है, मुझे लगता है वो आउट साइट से ही जुड़ा हुआ है पेरा मॉडन की आपने जिकर किया सट्टलर वाला जो दिस्केशन में चेप्टर है और मैं उससे सहमत हूँ वापे यह अज़ा है कि आपके साथ बहुत सारी चीज़े चलती है और वो तो कितने स्थरों पर चलती है मतलब चाहे वो हमारा सर्वे डेटा से मिकलने वाली पाइलिंस हो यह हमारे अपने अपने परसम उसमें उसमें बहुत सारी चीज़े हैं को कि आसानी सही जो कॉंसेप्ट नामाटन उसके जरी समझा जा सकता है तो यह बहुत पावरफुल चीज़े एक तरीके से समझने के लिए सवाल जो है मतलब दो तरह से एक उधारण से में सवाल पूछना चाहिए और वो जो आपने पिछला जवाब दिया उसके कंटिनुएशन में वो सवाल बनता है सवाल यह है कि आप शप्ट ट्रडिशन और परंपरा पर हमेशा जोड़ देके चले आ रहे हैं पूरी पिताब और आप यह भी मान रहे हैं कि इसके इसका एक उप्योग जो राष्ट वादिता इसेंशलिजम उस तरह होता है और हो भी हाँ समस्य आती है तब जबकि जो यह पूरा असेंबलेज है हमारे इस असेंबलेज में हम उसे कैसे दर्किदार करें क्योंकि वो ऐसा है और ऐसा जैसे ही नही शक्ति संद्रशनाय बनेंगी उस समाज में उसकी स्विकायका भी हो गया जैसे अभी जो है आरुवेद में सब पुरान में सब कुछ है जहां जैसे ही शक्ति संद्रशना बदलेगी जैसे ही परंपरा जो है वो इसेंशलाइज हो जाएगी और पूरा नॉन्वेस्ट का यह हो जाएगा आप यह बराबर हमें पूरी किताब में इससे आधार करते चलना है लेकिन सवाल यह है कि फिर यह परंपरा शब्द है उसके हमारे माईने क्या हो इससे बचने के बावजूद एक तो सवाल यह है और फिर दूसरा सवाल जो इससे जुड़ा हुआ सवाल है वो है और यह सवाल अभे भाई की किताब में भी एप्रोपियेटली में का हुआ एड्रस नहीं किया रहा है सवाल सवाल सब्सक्राइब है और सतक समाज परिवद्द है और उसको एक डिरेक्शन देना है तो अभी जो तीन लेक्चर मोहन भावबत में दिए उसमें उन्होंने बहुत साफ किया कि हमारा कोई यह मिशेश यह नहीं कि समीधान बतले या ऐसा कुछ हो हमारा तो समाज ब जलने कां हमारा जो है परमपरागत है परमपरा शक्त के इसक नमारे है और वह इस ताहय से है कि अगर समाज बत तो प्र और हमें बिकुल कोई कि अएक्शन नहीं करना है तो महासभा और इसकी वहस में फर्क सिर्फ एक्षन का है हमें इसी के साथ चल ला है तो यहां एक चुनौती है आपके गहारेशन को लेकर वो चुनौती यह एक तरफ आप यह कहरें कि इससे बज़ना है दूसरा ये कि ये सिर्फ पावर स्ट्रक्शर का ही सवाल नहीं है सुखारिता जो है वो मतलब आम फहम सहमती वन जाते है इसको लेकर आरिवेद में सब कुछ है तो ये जो हम जो क्रिटिकल ठिंटिंग की बात कर रहे हैं और मुझे लगता है कि उसको थोड़ा सा कहीं पर नहीं है वो अभी हमारी बातचीत में यह चीज आई अपने गांदी का एक्जान कर दिया गांदी बहुत सिंपल सेंस में इसको यह कहेंगे वो एक शब्द बहुत बार बार समय विवेक है रीजन के साथ निये तो मैं इसको यह करूगा तो आप क्या कहें देशन दो छोटे ल आपने RSS वाले उदारन लिया वो मेरे लिए दरसल एक रेफरेंस पॉइंट है क्योंकि हम लोग फासिजम फासिजम कहते हैं लेकिन यूरोपियन फासिजम की तरह इनका कभी भी 24 से पहले श्ते का वो अब सेशन नहीं था स्टेट इनके लिए हमेशा बाहरी इंपो क्याक था नेशन जिए वो प्रूग्रम निर्ट का धावशिजम का दरगोंदार जो है वो नेशन पे था औरस्टेट जो है वो एक बाहरी कोलोनियल इम प्रोजिचन था तो मूलते जो प्रोग्राम इनका समाज परिवर्तन का बनता है या सांस्कृतिक परिवर्तन का बनता है कल्चरल ट्रांस्फरमेशन का वो अगर सही मायने में कहें एक तरह का ग्रामशियन प्रोजेक्ट है जिसमें स्टेट जो है वो तो बिलकुल आखरी किला है असली लड़ाई तो समाज बदलने की है उस माएने में हिंदुतों का ये जो एलिमेंट है RSS का वो दिल्चस्प है और उसको इसलिए मैं मतलब अपने एक रेफरेंस पॉइंट की तरह रखता हूँ जो इससे आपका जुड़ावा दूसरा सवाल है पहले तो ये कहूँ कि परंपरा ट्रेडिशन ये तमाम चीजें मेरे लिए जाहर है कि उस असेंशनिस टर्थ में मैं नहीं इस्तिमाल कर रहा हूँ परंपरा हैं हमेशा लिविंग ट्रेडिशन होती है और लिविंग होने का मतलब ये है कि वो वक्त के साथ बदलती है तो पूरी 19th century में एक Hindu reformer आपको नहीं मिलेगा मतलब सनातनियों को छोड़के जो पकड़के बैठे थे अपने उसको लेकिन आप राम मोहन राविद्यासागर से शुरू कीजे और स्वामी द्यानंद सरस्वती हो चाए वियकानंद हो सब जो है वो जाती प्रता के खिलाफ थे सब कास्ट और अंटचबिलिटी को खत्म करना चाहते थे और उनके अपने अपनी व्याक्ष्याएं थी मसला नारे समाज का ये कहना था ये शास्त्रों में तो नहीं है कहीं तो वेदों में प्योर हिंदु धर्म मिलेगा वेदिक धर्म वेदिक धर्म जो है अब बाकी जो ये है ये सब सोशल डिफॉर्मिटी या डिस्टॉर्शंस हैं जो समाज के अपनी जिंदगी में जीवन किले में बनती चली गई है इन बुराईयों से हमें नजात पानी है तो ये भी तो एक ट्रेडिशन की ही रिइन्वेंशन है ना तो उस अर्थ में ट्रेडिशन हमेशा बदलता भी है मैं उस अर्थ में इस्तिवाल कर रहा हूं कि बदलने के साथ-साथ वो बहुत कुछ लेकिन रखता भी है जात में तो ट्रेडिशन जिस माइने में बदलता है और हम लोग जो मौडर्ण वेस्टर्न एजुकेशन हासिल करके निकले हैं हम जिस तरह से बदले हैं इन दोनों बदलाओं में फर्क है अब जाहर है कि क्रिटिकल थिंकिंग मैंने अलग से उसमें नहीं डील किया लेकिन मेरे ख्याल सिब जो पूरी किताब में लगातार जो तर्क है वो उस किसन के ट्रेडिशन के अंडरस्टेंडिंग के खिलाफ ही है और जिसमें मेरा ये मानना है कि उसमें जादातर जो है वो खुद एक कॉलनाइस्ट मेंटलिटी का की तरफ इशारा करता है क्योंकि जिस हिंदु़िजम की बात कर रहे हैं हिंदुजम इनको नाइंटीन सेंचरी की इंडालोजी के थ्रू और और उरिएंटलिस्ट रिसेच के थ्रू ही मिला है वो रिसेच आप बहुत आगे बढ़ गई लेकिन यह वहीं फंसेवे हैं वो अलग बात है लेकिन कम से कम उस जबाने में जो रिकॉंस्टिटूशन हुआ वो वहां से हुआ हम लोगों की दिक्कत यह है कि हम लोगों ने दर असल जो सेकुलर हो गए हम लोगों सेकुलर मॉडर्न तो हम लोगों ने more or less यह मान लिया कि वो तो वेस्ट से पहले तो सब अंधेरा ही था उससे तो पहले कुछ थाई नहीं यहाँ पे मतलब हम लोग ने तो अहिल्या की तरह इंतजार में थे कि कब रामचंद के पैर पढ़ेंगे तो हम फिर जिन्दगी जीना शुरू करेंगे लेकिन हकीकत यह है कि दुनिया की सारी हर समाज में इंक्लूडिंग हिंदुस्तान में बहुत जबरदस्त डेवलपमेंट्स हुए है मेडिसन के क्षेतर में हुए है मैथमेटिक्स में हुए है यह पूरा जो चरक संगनिता सुष्रूत वगरा आज यह आप कभी भी गूगल करके देखियेगा जो रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी है प्लास्टिक सर्जरी वगरा उसकी जो पहली मिसाले मिलती हैं जिसके बेसिस पे प्लास्टिक सर्जरी का डेवलपमेंट हुआ वो पुराना इंडियन सुष्रूत वगरा में के थ्रू मिलती है तो बहुत कुछ ऐसा था जिसे हम लोगोंने खारिज कर दिया और उसे यह लोग एक तरह से अपने यह जंडा बड़दार बन जाते हैं उसके तो मेरा जो कहने का मतलब है वो यह है कि हम जब ट्रेडिशन की अपरंपरा की बात करते हैं तो दो अर्थों में एक तो एज अन अनलिटिकल काटेगरी यह समझना चाहिए कि यह जो द्वैत हम लोगोंने बना रखा है इसके आगे भी कुछ है वो जो लगातार जो नॉन सिंक्रोनिस सिंक्रोनिसिटी है उसका एक हिस्सा जो है वो यह ट्रेडिशन है जो बदल रहा है और दूसरे वो है जो यह लोग एक तरह से एसेंशलाइज करके उसको एक नेगेटिव पॉलिटिक्स का हिस्सा बनाते हैं या नेगेटिव पॉलिटिक्स किसम की पॉलिटिक्स के लिए इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ जाहर है कि एक लगातार क्रिटिकल एंगेजमेंट जरूरी है लेकिन एंगेजमेंट जरूरी है मतलब उससे हम बच नहीं सकते हैं अजयत्वाई अब यह हमारा सवाल है क्योंकि यह बार्चीट तो कभी खातम नहीं होगी और हो नहीं मिनीं चाहिए सवाल यह है कि और यह इस किताब का आउटसाइड समझी दो इसके फोल्ड दो लेयर है इस सवाल कि एक है कि जो अगर हम कंटेंटरी को फोकस करना है इस समकालिमता में जो जन का विशाय जो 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 अब बीड़ भी हो सकता और जो की जो बहुत सारे अलग अलग प्रभावों के साथ में अगर मैं इसको आप ही कि यह रखकर देखने की पुर्शिश करों तो इसमें पैरा मॉडल भी है इसमें पॉलिटिकल भी है इसमें कुछ-कुछ जो जिसे हम फॉर्मल कॉलिटिक्स भी कह सकते हैं इस कान्फिबरेशन ने जन जो और यह बदल भी लहा लगाता तो इसमें जो बल्कि एक जगह पर बहुत अच्छा रफरेंस आता है कि इतना इंपिरिकल इंपिरिकल इतना मैसी है कि इसको आपको रेस वह विचार हो थी जो हिंदुस्तान में उसले 10-18 सालों में बदला है तो उसको मैं चाहता हूं कि उसको आप थोड़ा से रुफलेक्ट करें कैसे बदला है मैं थोड़ा से उसको मेरा सवाज होता है कि जैसे यह फ्रेज बराबर आने लगा और यह न्यू लिबरल जन है न् नियूत करें तरह से एक वे आम आदमी है तो और बड़ा सीदा सचा बोला है वह एक रैशनल मोटर है सीदा सचा बोला है और वो माजूम टैक्स्ट करें और इसी में यही जो जन का यह जो अस्थित्र है इस कलेक्टिविटी यह और यह इसी के जरीये जो मेजुरिटेरियन बहुसंक्यक बात का जो इसी की जरीए बनता है लेकिन इसमें जो क्रिटीक है इसका इस जन्द अप्लिटिक नहीं है जो हमारे सामने जो चीजें आती हैं वह यह आती है कि पॉलिटीशन खराब हैं पॉलिसी मेकर खराब हैं जो जन्द है और यह अधिनायक तर्थव वाली ब आपकी किताब से लिकलता है जो जन्द का विचार है इस करेक्टिविटी को जो इस पूरे कॉंप्लेक्स मैसी कंपिग्रेशन के अंदर इस जन्द के विचार की जो की जो परंपरा को परंपरा को बहुसंध्यक वाद के संदर्व में देख आ जो के बिल्कुल गला-गाटो प्रतियोगिता का हामी है और जो की बिल्कुल इंस्टुमेंटली एक उकरंड की तरह काईनीटी को देखता है इसका क्रिटीट नहीं होता यह जन्द मासूम रहता है और यह कईने कहीं पर मैं आपकी किताब का सहरा लो तो इस मॉर्डनिस प्रोजेक्ट से निकला हो जिसमे जिसे अभई भाई से भात कर दे में भी बात आती है ओक प्रहत की पुरानी को विताइप य Memorial बात वो नहीं है इसको यह जो लिंचिंग भी लिन्चिंग ADCR ही जो रेंद भी जाएक इस इस कुल्येज का क्रिटी कर इसको भी मैं दो लेवल पर रिस्पॉंड करता हूँ पहला तो सवाल यह है कि अब यहां मुझे लगता है कि शायद आपके सवाल में या तो मैं समझा नहीं थोड़ा सा दो दो चीजों के बीच में कुछ मुझे लगा घाल मेल तो नहीं हो रहा है कि आप देखेंगे कि अलग-अलग समय प बनने के अलग-अलग वो बनते हैं विमर्श बनते हैं और वो उसको अलग धंग से कंस्टिट्यूट करते हैं तो वो दो हमेशा मतलब उनमें लिंक हो सकता है अक्सर तो वो भी नहीं ज़रूरी नहीं कि वो हो और उसी से जरसल पॉलिटिक्स का शेप तै होता है तो अगर मान लीजे दो हजार ग्यारा से इंडिया अगेंस्ट करॉप्शन और उसके बाद आम आदमी पार्टियू यह सब एक फॉर्मेशन के तौर पे देखा जाए तो यह वो लमा था जब दरसल पहली बार बिना किसी उसके बिना किसी आट्रिमन मैं इसको एक अपने अलग पर्चे में इसको मैंने निर्गुन जन कहा है कि यह निर्गुन इस सेंस में है कि इसके कोई आपने और परिभाशाएं नहीं दी है यहां तक कि उसका कोई अलग जंडा भी नहीं था वो नाशनल जंडा ही लेकर चलता था और उसका पूरा जो तरीका था वो एक अबस्ट्रैक्ट आम आदमी की बात करना था जिसमें हिंदू, मुसल्मान, दलित, उची जाती, सवर्ण, वर्ण यह सब डिस्कोर्ज का इससा नहीं था उस अर्थ में इनिर्गुन था दूसरे जन के जो फॉर्मेशन्स हैं जो मान लीजे राम जन भूमी आंदोलन के दोरान दिखाई देते हैं वो बिल्कुल सगुन है, उसमें उसका शेप और उसका फॉर्मेशन जो है बहुत क्लियर है वो राम भाक्त हैं या शिव भाक्त हैं या क्या हैं वो आपको उन अलग फॉर्मेशन्स में दिखाई देगा जो और अलग अलग वक्त पर हुई हैं और लेकिन ये मेरा ये कहना है कि ये सब कंजंग्चरल हैं तो आज मान लीजिए जो किसान अब इसमें कोई पार्टी नहीं है भी फिल्हाल लेकिन अगर आज की तारीख में और 2011 से पहले इंडिया गंस्ट करफशन से पहले भी कोई पार्टी नहीं थी वो तो एक अंदोलन था अंदोलन ने खड़ा किया एक खास किसम की डिस्कर्सिव कंफिगरेशन में एक जन इमर्ज किया और उसके बाद एक पार्टी है और वो कि पुराने हिंदुतों फिंदुतों को साइड से काटता हुआ निकल जाएगा क्योंकि इस वक्त इसकी जो फॉर्मिशन है वो कुछ माइनों में बहुत रैडिकल भी है और उतनी निरगुन भी शाइद नहीं है जितनी की इंडिया अगेंस्ट करफशन की थी क्योंकि यहां पर कम से कम किसान नाम की एक एंटिटी तो है सामने किसान और किसानी उसमें तो वो नहीं था उसमें बिलकुल क्लियर था है अब जो तीनों में एक चीज कॉमन है इंडिया अगेंस्ट करप्शन से अंटी सीए मुव्मेंट और इसमें वो है तिरंगा कि और कोई जंडा नहीं है मतलब हैं चोटे मोटे इधर उधर लेकिन बेसिकली जो मुव्मेंट की आइडेंटिटी है वो तिरंगा है तो उस लेवल पर उसकी कोशिश एक ऐसे जन की तरफ बढ़ने की है जो जिसे ग्रामशियन भाषा में नैशनल पॉपुलर कहा जाए कि जो बिना उसको एक सगुन शेप दिये नैशनल पॉपुलर बन जाता है तो ये मुझे लगता है कि बिलकुल कंजंक्चरल होता है और उसके बिना पर राजनीती बनती है राजनीतिक पार्टियां बनती हैं वो खड़ी होती हैं कोई और जीतने हारने का बहुत कुछ जो है वो इस बात पर मनसर करता है कि कहां तक आप एक काउंटर नेरेटिव एक काउंटर कंस्ट्रक्ट इपल का जन का खड़ा कर पाते हैं तो ये तो एक स्तर है दूसरा क्या था इसमें आपका सवाल हां तो उसमें भी मेरा कहना यही है कि वो बदलना जो है वो अब अगर मतलब आप पूरा 2014 के प्रोसेस को देखें मुझे लगता है कि वो अपने आप में एक ऐसी चीज है जिस पर बहुत जादा बारी की से अध्यान करने की ज़रूरत है 2013 तक सीन कुछ और था 2013 के दिल्ली इलेक्शन हुए उसके बाद दिल्ली में आमादमी पार्टी 28 सीड जीती और वो सब पूरा हो रहा था और सारे हिंदुस्तान भर में आपको याद हो तो स्वते सूट धंग से आमादमी पार्टी की शाकाएं बनने लगी लोग आने लगे और तमाम तरह के लोग उसमें जोडने लगे मतलब सोशल मुव्मेंट से लिंक लोग भी थे उसमें बिल्कुल किसी से लिंक नहीं है ऐसे लोग भी थे उसमें जो ऐसे लोग भी थे जो अपने आपको नियो लिबरल classes का group consuming classes का हिस्सा समझते और वो उस तरह का entitlement समझते थे वो भी इसमें शामिल थे तो वो था लेकिन फिर आप अचानक देखते हैं कि एक पॉइंट पर और यहाँ कि मतलब इसकी जो स्वते सुर्था को काउंटर करने वाली एक कुछ और टेंडेंसीज भी काम कर नहीं थी जैसे ही गैस प्राइसे का मुद्दा सामने उठाया जाता है पिद्रिवाल ने कई बार उठाया इदर उधर करके उदर ने कैसे और फिर वो रुख गया उस वक्त लेकिन उसके निशानें पर हमानी थे और जैसे ही वो हुआ उसके फोरण बाद मीडिया का रुख बदला ज वो एकदम उसके बाद वो होस्टाइल एक रुख अफ्तियार करता है और उसी वक्त उनकी एक नए अधिनायक की तलास शुरू होती जो एक्चली अल्रेडी 2009 से चालू थी मतलब मोदी की तरफ से और तब से चालू थी लेकिन वो क्लिंच नहीं हो पा रही थी 2013 में पर हुई जाके कि जो पैसा जोगाल कर पाएगा वो दोनों में से वो जाएगा तो और बैकिंग बहुत जरूरी थी तो यह पूरा जो खेल जिस तरह से बना और यह जो सारे इस बने आरे से की चोईस नहीं था नरे निमो दिश्व तो यह जो गन्फिगरेशन बना और यह क जहां आप और कुछ बात ही नहीं आने देंगे सामने जहां और यह तो मतलब विल्कुल क्लियर है पिछले छे साथ साल में कि दो फ्लोज कंट्रोल करनी है आपको पैसे की और इंफरमेशन की यह दो आपने कंट्रोल कर ली तो आप सारा पॉपुलर विल जो है वो धरा का ध बैक्ता हूं कि कब वो माजोरिटेरियनिजम के तरफ चला जाता है यह जो मेजोरिटेरियनिजम के तरफ जाना था उसके पीछे बहुत सारे बहुत daars conspiracy शब तो बहुत खराब लगता है सुनने में लेकिन strategies हैं बहुत concrete strategies हैं जिसमें कई किसम की forces का interest जो है एक साथ जुड़ जाता है शुरुवात इसकी हुई अगर आप थोड़ा सा दो मिनट के लिए पीछे जाएं तो शुरुवात इसकी होती है immediately सिंगूर नंदिग्राम के बाद जैसे ही टाटा वहाँ से निकले सिंगूर से वैसे ही मोदी ने उनको offer किया कि हमारे याँ जमीन देते हैं आपको हमारे याँ दो मिनट नहीं लगेगा तो ही पूरा corporate sector जो है जो उसे लगा कि ये है नेता हो तो ऐसा हो तो इसके उपर कोई democracy democracy की तलवार नहीं लटकी है यह जब कहेगा तब निकाल देगा आपको आपको जितनी जमीन हो जमीन देदेगा बगरा बगरा एक section तब शिफ्ट करता है तो यह जो पूरा scene है इसका दरसल उस public politics से कोई तालुक नहीं था यह परदे की पीछे होने वाले दूसरे खेल हैं वो उनको अगर नहीं देखेंगे और सिर्फ जो पब्लिक व्यू में हो रहा है तो फिर कुछ और नतीजा निकलेगा तो इसलिए मैं इसको स्वतेसूत transformation नहीं मानता कि मतलब यहां से लेकर वहां तक अईसा नहीं था मुझे लगता उसको डेफिनेटली उसके पीछे यह सारी चीजें जो हैं बहुत आहिम भूमिका अदा करता नहीं मैं बिल्कुल मैं फैसिनेटिंग जवाब में है मुझे बहुत पसंदा है यह जवाब आपका लेकिन यह एक नए सवाल के तरफ उमको लेक क्योंकि पॉलिटिक्स के फार्मल डोमेन में एक केंद्रे करण में साथ दिखता चला जा रहा है और दूसरी तरफ एक जवर्दस ट्रेग्मेंटेशन है तो इसमें जो दो चीज़ा है एक जो यह आउटसाइड है इस आउटसाइड से क्या जो इस इस केंद्रे करण के चु सक्राइब और सक्राइजतन के लिए आपर परόलिटिकल गांशन के लिक तरहें कि व outta यहां हम हमग्ली कर रहे हैं फ्र कर रहे हैं बद्रक्रिस्टी में आईज एकोन में पुणी वाप्कंचन आच षू बहुत है और इसम्स्यम पार्थ नहीं कर रहा हैं ऊप्सरै लेकिन न मेजुरिटेरिंग हो चुकी है। इसमें सवाज ए एजेंसी का, कि ये जो आउटसाइड हैं माना, इस आउटसाइड में वो कौन से जरीय होंगे, जिनके जरीय इस पूरे नए जो के बहुत ही सेंटलाइज्ड है, जो पॉब्लिक उपीनियन भी मीटिया जरीय बना रहा है, उसको और चनाती है। तो थोड़ा तो ये सवाल, इसका जवाब जो है, तो थोड़ा तो स्पेकुलेशन की डोमेन में जाएगा जाहर है। लेकिन एक चीज़ मैं कम से कम कन्वि उसके दिन लद गए हैं, मतलब जो पिछले देड़ सो दो सो साल की, एक्चुली नाइंटीन सेंचरी के आखिर से शुरुआत होती है और उसके बाद पूरी ट्विंटीएथ सेंचरी, ओलरेडी ट्विंटीएथ सेंचरी के आखिर तक आते आते, उसका लिजिटिमिसी जो ह वो खत्मोंने लगती है, अब जैसे इस बार यूएस इलेक्शन में भी दिखाई दिया, तो ऑक्टीपाई वाल स्टीट के बाद, मतलब वो पूरा जो मोमेंट था, यहां इंडिया गेंस्ट करॉप्शन, अरब स्प्रिंग, ऑक्टीपाई वाल स्टीट, यह जो पूरा सम साइंटिस्टों की, और आमतर पे वो भी इस निशकर्स पर पहुंचे, कि मतलब एक्टली डिमोक्रिसी नाम की कोई चीज है नहीं, चीज़ें हम लोग डिमोक्रिसी कह रहे हैं, वो इलेक्टोरल प्लूटोक्रिसी हैं, यह लेक्टोरल ओलिगार्की हैं, और उसको मेनुप से भी आप डामडोल नहीं कर सकते हैं, तो उसकी वाज़े से अभी यह स्थिती हो गई है, कि यह जो सारे आंदोलन थे, और इंक्लूडिंग जो हमारा anti-CAE movement यह फार्मर्स agitation, इन सब में आप देखेंगे कि पोलिटिकल पार्टियों पे बिलकुल बैन है, आप आईए, बै while she देने का वो नहीं है, यह बिलकुल clear है, इसमें भी clear है, और बाकी सब में भी बिलकुल clear था, तो एक मायने में ये निकल कहां से राये है, निकल रहा है जो पिछले सो साल का तज़रबा है, कि हर बार आप अंदोलन करड़ा होता है, हर बार आप कुछ लड़ते हैं, अब ही इंटरिम फर्म्स की तलाश है, सब जगे पहे ऐसे फर्म्स की तलाश है जहां, कुछ ना कुछ फर्म तो जही है, कुई ना कुई और अगनाइजेशनल शकल तो उसको दे नहीं होगी, कुछ ना कुछ जरीये से वो चलेगा, कहीं पे वो छोटे छोटे डायरेक्ट डिमोक्रिसी के फर्म में है, कहीं पे वो पॉपुलर बजेटिंग की शकल लेता है, कहीं पे वो छोटे लेवल के रेफरेंडम्स करवाने का फर्म लेता है, यहाँ पे इन्होंने मौला सबाव अगरा की बात चलाई थी, आमाद में पार्टी ने उसके बाद तो खेर जो तो सिचुएशन ही कुछ ऐसी है इस वक्त, देखिए कब तो चलता है, लेकिन जो उसका एग्रिगेट लेवल पे होना है, वहाँ मुझे लगता है कि पुरानी जो तथाकतित आइडियलोजिकल पार्टी थी, वैंगर्ड पार्टी उसकी जगे नए किसम के कोलिशनल प्लैटफॉर्म्स जो हैं, उनकी मुझे कुन जाइश जादा दिखाया थी, अब यह देखिए आपके कितने डाइवर्स किसम की पुलिटिकली ग्रूपिंग्स हैं, लेकिन आंदोलन में मोर अलेस वो एक जगे पे सहमतियां कुछ बन गई हैं, कैसे आंदोलन कंड़क्ट करने के कुछ ग्राउंड रूल्स बन गए हैं, और नेगोसियेशन कैसे होने हैं, उसमें क्या होना है, उसकी ग्राउंड रूल्स बन गई हैं, तो यह भी एक नीचे स उभरने वाला प्रोसेस है, टाइम लगता है, जाहिर है, पहले दस लोग बैठके एक पार्टी बना के गोशना कर देते थे, उसके बाद मीडिया एडिया में थोड़ा खेल होता था, अब उसमें जो पुराने ताकतवर तबके थे, उनी के लोग, पुराने राजे रजवा आड़े ये, वो ये सब बाद जाके निता बन जाते थे, अब जो है, ये विलकुल दूसरा जमीन से उठने वाला वो है फॉर्म, टाइम लगता है, टाइम लग रहा है, शायद इस से, लेकिन मैं समझता हूं कि लॉंग रन में, ये सब एक नए फॉर्म की तलाश है, मतलब आंदलोनों का इस नतीजे पर पहुचना कि ये फॉर्म नहीं चलेगा, और इसको दूरी रखना है, ये अपने आप में एक उसका पहला कदम है, तो अभी तक जो, अब जैसे एक बहुत ब्रीफली वो अगर इशारा करूं तो वर्कर्स पार्टी अफ ब्राजिल जो थी, प आप से प्रेक्टरीज में से वो होने वाले ट्रेड उनियंस थे, वहां से निकले वे उसी से पार्टी बने गई, तो ऐसा कुछ मुझे लगता है, सम्थिंग लाइक भाग लेने के लिए और इस किताब के जरीए, इस किताब के बहाने हमें बहु सारे और ही मुदों को अच बात होगी, सिर्फ एक गुजारिश ये है कि हमारी इस चर्चा पर आपने टिपने दीजिए और अपने कॉमेंट्स हमको भेजिए, तो ये चर्चा रुकेगी नहीं, क्योंकि ये बातचीत और विमर्ष का एक जरिया है, बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार